दूसेटी इंडिया इस वक्त मैं बड़ी बाते आप दर्शकों को बता रही हूं कि तीनों ही खेमों ने यानि आर जेडी जेडियू बीजेपी सबने तमाम कोशिशे की लेकिन ऐसी सूरत बने कि किसी के भी पार्टी के जितने विधायक है यानि बीजेपी के कुल 78 विधायक नहीं पहुंचे कु 45 जेडियों के विधायक कुल नहीं पहुंचे आर जेडी के कुल 79 नहीं पहुंचे कुल ये इस्तिती इस वक्त है सबसे बड़ी बाते मापको बता रहें कुछी देर से कुछी देर में ये सारे सस्पेंस से परदा हट जाना है कि क्या कुछ हुआ है लेकिन कैसे मानें ये जीता नामाजी के ऐसे बाले चार विधायक वाले जीता नामाजी ने इतना प्रेशर पॉल्टिक्स बीते 15 दिन में खेला है कि कभी अमिट शाह को बात करनी की नौबत आ जाती है तो कभी नित्यानंदर आए उनके घर पे जाते हैं उनको लेकर पहुंचा जाता इस तरीकी साफोरी है कि क्यों निर्दलीय को भी इतना जादा वेलू दिया जा रहा था क्यूंकि मालूम था नितिश कुमार को एक भी सीट इधार उधार हो तो फिर ये खेल बहुत बिगर जाना है एक भी जाना है हाला कि अगर दो RJD वाले नहीं तूटते तो इसी थी खराब होनी थी लेकिन नितिश कुमार पुराने और माहिर खिलारी है राजनिती के कोई साधारन व्यक्ति है नहीं वो बिहार के लिहास से उन्हें पता है कि कैसे किसको कब इस्तमाल करना है यह बहुत बखुबी तरीके से और हाँ राजनिती में यह तमाम पार्टिया करती है इसमें नितिश कुमारी कोई अलग अपवाद नहीं है सारी पार्टिया करती है यही बिहार में भी हो रहा है मैं अपने सयोगी अब रवी का रुक करूंगी यह बड़ी बाते बताने के बाद मुझे वो सारी शर्ते जानना है रवी आपसे कि रवी नहीं है तो मैं चंद्रमोहन से बात करूंगी चंद्रमोहन मुझे यह सारी शर्ते जानने है कि कौन कैसे कैसे माना यह दो चेहरे जो हैं बाहुबलीों के एंगल से अनन सिंग की बीबी हो या फिर अनन्द मोहन के बेटे हो उनके बारे में बहुत जाद दर्शकों के सामने जाने की जरुवत नहीं है वक्त वक्त पर हमने सुशिल मोदी होते ना जितन आमाजसी होते दोनों नए चहरें यह माने किस तरीके सें जितन आम ची चारविधायकोवले बिल्कुल देखिए जितन रामाजी पहले ही दिन से यह कहते आ रहे हैं कि उनको दो बर्थ चाहिए उन्होंने एक जुम्ले में यह कहा था कि दो रोटी से अगर किसी की भूख नहीं जाती हो तो उसको तीन रोटी की जरूरत पड़ती है और ऐसे में जीतन राम माजी का जब यह बयान आया था उसके बाद से ही लगातार बीजेपी के नेता उनसे संपर करने लगे थे उनसे जेडियू के नेताओं ने मुलाकात की थी और यह कोशिस की थी कि जीतन राम माजी वहां से हीले नहीं हाँ इतना जरूर जो जानकारी मिली है उसके मुताबिक यह कहा गया है कि गया का जो लोकसभा का सीट है वो एक उनके पाले में जा सकता है और अगर जरूरत पड़ी तो जीतन राम माजी को आगे जब बीजेपी के नेताओं ने उनके उपर डोरे डालने भी शुरू कर दिये थे और जो जानकारी मिली उसके मुताबिक यह भी कहा गया कि जीतन राम माजी को लेकिन जीतन राम माजी अलगातार कहते रहे कि वो नरेंद्र मोधी के साथ है और हमने हर बार देखा है चंदर मोहन के आकिर किस तरीके से जीतन राम माजी जो है वो किंग मेकर की भूमिका में सामने आते हैं मैं चंदर मोहन लोट रहे हैं आपके पास एक तस्वीर हम अपने दर्शकों को देखा रहे हैं यह सदन की तस्वीर आप से कुछी देर पहले कि पहले ये तस्वीर देखियो और समझ ये नितीश कुमार आपको तस्वीरों में नजर आ रहे हैं तेजस्वी आदव नजर आ रहे हैं एक दूरी जो है वो दोनों में है लेकिन जिस तरीके की बॉडी लांगविज जो आई कॉंटाक्ट तेजस्वी आदव का है वो ये अगर शायद मैं गलत नहीं हो तो मुक्यमंत्री की दुबारा श्रपत लेने के बाद नितीश कुमार और तेजस्वी आदव का ये पहला वन टूवन है जिसमें तेजस्वी आदव एक अलग सा लुक देते हुए नितीश कुमार को नजर आ रहे हैं जो ये बता रहे है कि द उसरे के सामने नजर आए लेकिन दूरिया साफ साफ दिख रही है और ऐसी ही दूरिया नितीश कुमार जब बीजेपी के साथ आ रहे थे उसके एक महीने पहले दिख रही थी यही नितीश कुमार है जो तेजस्वी आदव के किसी सारकारी कारिक्रम में अपने साथ जब ले नहीं नो वर्स की सुबकामना देने पहुंचे और नहीं राबडी देवी को जन्दीन की बधाई और उसके बाद से साफ तोर पर यह माना जाने लगा कि अब नितीश कुमार ने अपना मुह मोड लिया है और वो महागडबंधन के साथ नहीं रहने वाले हैं और आज जो तस्वीर सामने आई है यह साफ तोर पर दिखा रही है कि भले ही एक दूसरे के सामने दिखाई दे रहे हो लेकिन अभी भी दूरियां और वो दूरियां जो आज से डेड़ माईने पहले बढ़ी थी उसी तरह की कुछ बिल्कुल चंद्रमोहन वो दूरिया जो है वो बॉडी लैंग्विज आई लुक सब में देखी जा सकती है मैं लोटूंगे आपके पास जिस तेवर का मैं जिक्र कर रही थी अपने दर्शकों के सामने की आरजेडी ने जो तेवर दिखाया और वो तस्वीरे आने शुरू भी हो गई आरजेडी के जो समर्थक है वो यह भाब चुके हैं कि क्या होने जा रहा है उनके जब दो विधाय कंदर नहीं पहुँचे हैं तो उन्हें भी सिति मालूम है कि अब जो दावा किया जा रहा था जो खेला शब्द का इस्तमाल किया जा रहा था उसकी सच्छा ही क्या है क्योंकि राजनीती में सर्वे सर्वा है आकड़ा जिसके पास आकड़ा वही सर्वोच होता है और यही सुरत फिलहाल बिहार में भी बनती हुई दिख रही है लेकिन मैं वो तस्वीरे दिखा रही हूँ जो आरजेडी के कारे करता हूँ और पुलस कर्मियों के बीच में धक्का मुक्य के स्तिती यहां पे बैट चुके हैं आरजेडी के कारे करता और आपको अगर नगरा है कि यह सिर्फ आज भर की तस्वीर है बिलकुल ऐसा नहीं ह लेकिन वाने कई दिनों तक किसी तरीके से तस्वीर है आपको बिहार में देखने को मिलेगी सब कुछ कंट्रोल करने किसकी कि बहले से ही आशन का जाहिर कर रहे थे कि अगर RGD के पास बहुमत काक्रादा हो 122 वप्रॉस ना कर पाए उनके विधायक अगर तूट गए तो यही सूरत पनेगी और फिलहाल जो हम आपको तस्विर दिखा रहे हैं जहां पे पॉलिस के साथ कहा सुनी जरब की सिती इस तरीके से बिहार की सियासत में फिलहाल महौल हो चुका है और इसमें कोई दोराय नहीं अगर कुछ देर में अगर आपको सदन के अंदर सत्र के दोरान अगर वहाँ भी धका मुक्की की नौपत आई तो इसमें कोई हैरान होने वाली बात नहीं है तर्किया इस लेवल की बढ़ी हुई है जिसमें आर या पार की लड़ाई ये सियासत की वो लड़ाई हो गई है जिसमें इस सिती बहुत ही जादा खराब और भयावा होती जा रही है ये पटना में आर जेडी कारेकरताओं का इस वक्त हो हंगामा हम आपको दिखा रहें जहां पोलिस के सामने सबसे बड़ी चुनावती है इन लोगों को कंट्रोल करना इन लोगों को शांद करना हाला कि जिस तरीके से सिती बिगरती हुई नजर आ रही है उसके आधार पर आप ये कह सकते हैं अब ये दो तस्वीर एक तरफ वो दो चेहरे जो की अलग हो चुके हैं तो कारेकरताओं के उपर क्या आसर हो रहा है उसकी बानगी हम आपको सडकों पर दिखा रहे हाला कि ये पहले से तैथा कि यार जेडी की कारेकरता जभी भी सरकार गिरती है जभी भी उन्हें लगता सर्वा है बैक डोर से भले लालू यादा उस सारे डिसिजन लेते हैं लेकिन मौझूदा वक्त में तेजस्वी ही इन कारेकरताओं को कंट्रोल कर पाते हैं तेजस्वी इस वक्त अंदर है वहां की तस्वीरे में दिखा रही है लेकिन बाहर जो ये स्थिती बनी हुई है उ इसको लेकर भी बिहार की पुलिस ने पूरी तैयारी कर लिया है क्योंकि ये बिहार में पहली दफा नहीं हो रहा है जब भी सरकार गिरें जब भी चुनाओ पर नाम आएं जिसकी सरकार आती है उसके कारेकरता तो लड़ू बाढ़ते हैं खुश होते हैं ढोलनागारे बसत हैं लेकिन दूसरे खेमे के कारेकरता सडको पर उतर जाते हैं कर दो में पहला हुत मुश सरकार बिच्प सरकार आते हैं